हेलो स्टूडेंट्स, ई टैब की लास्ट क्लास में हमने ये प्रॉब्लम सॉल्व की थी, तो आप इस वीडियो को देख के इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो और जो भी एब्सेंट स्टूडेंट थे वो प्रैक्टिस कर सकते हैं इस वीडियो को देख के। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देखिए, सबसे पहले जो फर्स्ट है ये आपका फिक्स फर्स्ट एंड जो है फिक्स सपोर्ट का सिंबल है। उसके बाद एक सपोर्ट यहाँ पे है पिन, और एक यहाँ पे है पिन, और एक यहाँ पे है फिक्स सपोर्ट। ठीक है, हमारे पास तीन बीम है, फोर मीटर, फोर मीटर और टू मीटर स्पेन के। ठीक है, उनके ऊपर कुछ लोड्स लगे हैं। तो ई टैब में जब भी हम कोई स्ट्रक्चर बनाते हैं तो आपको पता है कि हमें उसी स्ट्रक्चर की शेप में या कॉन्फ़िगरेशन में हमें एक ग्रिड डिफाइन करनी होती है। तो जैसे कि अगर हम इस स्ट्रक्चर को, इस बीम को बनाने के लिए हमें ग्रिड डिफाइन करनी होगी, तो एक्स डायरेक्शन में जो ग्रिड की लाइंस होगी वो होगी ऐसे, एक, दूसरी लाइन होगी जिसकी स्पेसिंग होगी चार मीटर, तीसरी लाइन होगी वो भी चार मीटर पे, और चौथी लाइन होगी वो आपकी दो मीटर पे। इसकी आईडी होगी ए, बी, सी और डी। ये एक्स एक्सिस में होगा, और वाई और जेड में जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो ले लेंगे हम ग्रिड की, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। तो सबसे पहले हमें ग्रिड डिफाइन करनी है A B C D, four spacing, four spacing, two spacing. तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि ई टैब ये रहा आपका, आप सबसे पहले न्यू मॉडल पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। यूनिट का ध्यान रखें, कुछ स्टूडेंट्स ने यूनिट्स का ध्यान नहीं रखा था। मैट्रिक एसआई, और यहाँ पे इंडियन कोड स्टील और कंक्रीट का। देखिए यहाँ पर ये जो आपका विंडो है, यहाँ पे हम यूनिफॉर्म स्पेसिंग वाली ग्रिड डिफाइन करते हैं, पर हमारी जो ग्रिड है वो है इस तरह से four four, four metre, four metre, two metre, non uniform. तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और एडिट ग्रिड डाटा के ऊपर क्लिक करेंगे, और यहाँ पे देखिए जो फर्स्ट बॉक्स है, क्योंकि एक्स डायरेक्शन को हमें देखना है केवल, ठीक है ना, इसको नहीं देखना हमें अभी, इसको नहीं देखना है, केवल जो एक्स डायरेक्शन में है उसी ग्रिड को देखना है। तो यहाँ पे चार पहले से हैं और अब ऐड कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं, जो हम बाद में मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा। तो अभी जो चार हैं उसी को ले लेते हैं क्योंकि हमें चार चाहिए। अब जैसे कि आप देखते हो जो फर्स्ट ग्रिड लाइन है उसका कोऑर्डिनेट ज़ीरो है, सेकंड ग्रिड लाइन है उसका कोऑर्डिनेट फोर है, थर्ड ग्रिड लाइन है उसका कोऑर्डिनेट एट है, और जो फोर्थ ग्रिड लाइन है उसके कोऑर्डिनेट टेन है। तो यही वैल्यू हमें यहाँ डालनी है, ज़ीरो, फोर, एट और टेन। ठीक है, फोर, एट और टेन। और यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं अपनी ग्रिड का, हम्म, कोई डार्क कलर ले लेते हैं। ठीक है, ओके। अभी इस चीज़ को नहीं समझना है, अभी इन ऑप्शंस को नहीं समझना है, अभी केवल इतना करना है दो चीज़ों में और ओके कर देना है। उसके बाद दोबारा ओके।
ये ग्रिड आ चुकी है, ये है हमारा प्लान, ये है हमारा थ्री डी, ठीक है। और अब हमें सबसे पहला स्टेप होता है मटेरियल डिफाइन करना, तो यहाँ डिफाइन में जाएंगे और मटेरियल डिफाइन, मटेरियल प्रॉपर्टी, और यहाँ पहले से कुछ चार प्रॉपर्टीज़ हैं गिवन, पर हम इसको नहीं लेंगे, हम ऐड न्यू करेंगे। और हम यहाँ पे इंडियन कंक्रीट की बात हो रही है, एम थर्टी अभी हम एज्यूम कर लेते हैं, ओके करते हैं। तो यहाँ पे एम थर्टी से रिलेटेड प्रॉपर्टीज़ होगी जिसको हम चेंज नहीं करेंगे अभी, अभी ज़रूरत नहीं है। तो अभी हम क्या केवल यहाँ एम थर्टी है इसको ओके कर देंगे और देखिए यहाँ टेबल में आपके ये प्रॉपर्टी आ जाएगी। उसके बाद ओके कर देना है। उसके बाद डिफाइन करना है क्रॉस सेक्शन बीम का, तो यहाँ सेक्शन प्रॉपर्टी में फ्रेम सेक्शन, और यहाँ पर भी पहले से सेक्शन डिफाइन है ये रे, लेकिन हम इनको टच नहीं करेंगे। ऐड न्यू प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे और रेक्टेंगल सेक्शन है हमारा, इस पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे जो क्रॉस सेक्शन का साइज़ है जो हमने एज्यूम करा था वो तो डेप्थ 600 हंड्रेड एम एम, विड्थ 300 एम एम, इसको हम चेंज कर देते हैं। और यहाँ पर ये सब डिज़ाइन की प्रॉपर्टी है जो हम बाद में आगे जाके सीखेंगे ये सब चीज़ें। तो यहाँ पे केवल ये मटेरियल आप चेंज कर लेंगे जो, और इसका टाइटल, ठीक है। मटेरियल हमने एम थर्टी डाला था और उसका टाइटल बीम डाल देते हैं, ओके कर देंगे और लिस्ट में देखोगे आप बीम आ गया, ठीक है, ओके कर देते हैं। अब क्या करना है, हमारे पास दो ऑप्शंस हैं बीम बनाने के लिए, एक ये है एक ये है। तो हम रेड डॉट वाला बीम लेते हैं और जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे प्रॉपर्टी बॉक्स आ जाएगा, उसमें हमें यहाँ पे अपना बीम सेलेक्ट कर लेना है जो हमने डिफाइन किया था। उसके बाद देखिए हमें, हमें जो बीम बनाना था वो इस तरह से बनाना था, एक दस मीटर का बीम था हमारे पास, चार चार दो। तो हमें यहाँ पे क्लिक करना है, एक बार यहाँ पे क्लिक करना है और एक बार यहाँ पे, तो हमारा बीम डिफाइन हो जाएगा। और थ्री डी में देखना है बनते जाएगा। ये देखिए, ये देखिए, ये बन चुका है हमारा बीम। अब देखिए हम प्रॉब्लम में जाते हैं तो फर्स्ट एंड और सेकंड लास्ट एंड में क्या है, फिक्स सपोर्ट। तो ई टैब में गए, हमने क्या किया, ड्रैग करके फर्स्ट जॉइंट और लास्ट जॉइंट सेलेक्ट किया और असाइन जॉइंट रिस्ट्रेन और फिक्स पे क्लिक करा और ओके कर दिया। अगर यहाँ सपोर्ट नज़र ना आए तो एक बार स्क्रॉल से जूम आउट जूम इन करके देखोगे तो आ जाएगा। अब बीच में जो दो जॉइंट्स हैं उनमें पिन सपोर्ट है, तो हमने दोनों जॉइंट सेलेक्ट किए, असाइन जॉइंट रिस्ट्रेन और पिन पे क्लिक किया, ओके कर दिया, चारों सपोर्ट लग चुकी है, ठीक है। अब आती है लोड की बारी। लोड को ध्यान से समझना है, काफ़ी लोगों के समझ में नहीं आया था। ये जो लो बीम का सब साइज़ है आपका, लेंथ जो है फर्स्ट बीम की वो चार मीटर है, ठीक है। और जो लोड यूडीएल जिसकी इंटेंसिटी फाइव किलो न्यूटन पर मीटर है वो स्टार्ट हो रहा है वन मीटर के बाद, यहाँ से स्टार्ट हो रहा है वो, यहाँ से, और ख़त्म कहाँ हो रहा है वन पॉइंट फाइव मीटर पे। तो टोटल अगर यहाँ तक की डिस्टेंस देखें तो टू पॉइंट फाइव मीटर।
ठीक है, इस चीज़ को ध्यान रखना। अब देखिए क्या करेंगे ई टैब में, इस बीम को सिलेक्ट किया जिसके ऊपर लोड लग रहा है, हम इस वाली विंडो क्लोज कर देते हैं। अब ये थ्री डी वाली बड़ी हो गई, जूम कर लेते हैं। अब ठीक है, इसको सिलेक्ट किया मैंने, असाइन फ्रेम लोड, क्योंकि बीम और कॉलम को फ्रेम बोलते हैं, फ्रेम लोड, डिस्ट्रीब्यूटेड यूडीएल लगाना है हमें। तो लोड कहाँ से स्टार्ट था हमारा, वन मीटर से, तो यहाँ पे वन मीटर डालेंगे और उसकी इंटेंसिटी फाइव थी। और लोड कहाँ तक था हमारा, यहाँ पे एब्सोल्यूट पे क्लिक रहना चाहिए, ठीक है। वन मीटर से स्टार्ट था और टू पॉइंट फाइव तक था और इंटेंसिटी फाइव। देखो इससे होगा क्या, वन का मतलब है वन मीटर के बाद लोड स्टार्ट हुआ जिसकी इंटेंसिटी है फाइव और टू पॉइंट फाइव तक वो गया कंटिन्यूस जिसकी इंटेंसिटी है फाइव, ठीक है। तो टू पॉइंट फाइव यहाँ से है और लोड कितनी, लोड की लेंथ कितनी हो गई वन पॉइंट फाइव, तो इस तरह से लोड लगेगा। तो ओके करते हैं, देखिए लग गया। नेक्स्ट क्या है, इस लोड के ख़त्म होने पे यानी 2.5, ये डिस्टेंस कितनी है हमारी 2.5 यहाँ से, तो 2.5 पे क्या लग रहा है थ्री किलो न्यूटन का लोड। सिंपल है, इसी बीम को सिलेक्ट करना है, असाइन में जाना है, फ्रेम लोड में पॉइंट लोड लगाना है और यहाँ पे एब्सोल्यूट डिस्टेंस लेना है और डिस्टेंस क्या थी 2.5 और मैग्नीट्यूड क्या था लोड का 3, है ना। ये डिस्टेंस कितनी है यहाँ पे लगाना है ना हमें, पॉइंट ये 2.5 है और मैग्नीट्यूड 3 है जो यहाँ पे लगेगा। बस इतना लगा के ओके कर देना है। देखिए यहाँ पे 3 लग चुका है ये रहा। तो फर्स्ट बीम का लोड हो गया। अब नेक्स्ट बीम पे आते हैं, सेम इस वाले बीम को अलग से देखेंगे। देखिए 4 मीटर का बीम है, यूडीएल कहाँ से लग रहा है 1.5 से, और ये कितना है 1 मीटर का लेंथ इसकी, और इंटेंसिटी कितनी है आपके 6, ठीक है। तो देखो इसको कैसे लगाएंगे, इस बीम को सिलेक्ट करना है, assign frame load distributed load. 1.5 से हमारा स्टार्ट था जिसकी इंटेंसिटी 6 थी और उसकी लेंथ 1 मीटर है, तो 2.5 तक वो गया और 6 इंटेंसिटी। इसका मतलब है कि 1.5 के बाद लोड स्टार्ट हुआ और 2.5 तक गया, यानी कि टोटल फर्स्ट एंड से 6 इसकी इंटेंसिटी है, ये टोटल है आपका 2.5, ठीक है। बस इसको ओके कर दीजिए, लग गया। नेक्स्ट लोड, अब नेक्स्ट लोड दो पॉइंट लोड है, ये पॉइंट लोड कहाँ पे लग रहा है 3 किलोमीटर का 1.5 मीटर पे, और ये कहाँ लग रहा है 2.5 मीटर पे। दोनों की डिस्टेंस पता है 1.5 2.5, मैग्नीट्यूड सेम है। तो मैंने इस बीम को सिलेक्ट किया, assign frame load point load. तो फर्स्ट लोड किससे पे लग रहा है 1.5 और सेकंड लोड किस पे लग रहा है 2.5, इंटेंसिटी दोनों की वन तीन थ्री थ्री है सॉरी। ओके किया, देखिए 3 3 और 6 जिस तरह से इसमें लगा हुआ है 3 3 3 और 6, इसी तरह से हमारा ई टैब में है।
सिक्स थ्री थ्री, ठीक है। अब इस पे आते हैं। अगर हम इस पे बात करें यू डी एल, इस यू वी एल की, तो यहाँ पे डिस्टेंस है जीरो, डिस्टेंस है जीरो, इंटेंसिटी लोड की यहाँ पे कितनी है ज़ीरो, ठीक है। ये है आपका वन मीटर, वन मीटर पे कितनी इंटेंसिटी है लोड की थ्री। ये है आपका टू मीटर, टू मीटर पे इंटेंसिटी कितनी है ज़ीरो। अगर ये हम टेबल में डालेंगे तो हमारा ये लोड लग जाएगा। पहले इस बीम को सिलेक्ट करना है, असाइन फ्रेम लोड डिस्ट्रीब्यूटेड, तो ज़ीरो वन एंड टू, और यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे आएगा आपका थ्री और यहाँ ज़ीरो। देखिए लग गया, थ्री था ना, थ्री था, ये लग गया। सारे लोड लग चुके हैं। कंट्रोल प्लस डी प्रेस करोगे आप तो ग्रिड जो है आपकी वो हाइड हो जाएगी। सॉरी मेरे इसमें हाइड नहीं होगी क्योंकि मैंने जो रिकॉर्डिंग टूल है उसका शॉर्टकट दिया हुआ है कंट्रोल डी, ठीक है। अब इसको एनालाइज करना है। एनालाइज से पहले मैंने बताया जो इसके रिजल्ट हैं वो विदाउट सेल्फ वेट हैं, तो सेल्फ वेट हमें हटाना पड़ेगा। तो हमने क्या किया, पूरे स्ट्रक्चर को ड्रैग करके माउस से सिलेक्ट किया, असाइन, क्योंकि हम बीम को बोलते हैं फ्रेम, तो फ्रेम में गए, प्रॉपर्टी मॉडिफायर और मास और वेट को जीरो कर दिया, ओके। पीएम लिखा आ गया, इसका मतलब प्रॉपर्टी मॉडिफाई हो गया और लोड चले गए हैं, इसका मतलब लोड लगे, ऐसा नहीं है कि लोड नहीं है। अगर यहाँ से आप चेक करोगे लोड को तो लोड आ जाएंगे, ठीक है। तो फिर हमने एनालाइज कर दिया, सेव के लिए पूछेगा तो एस एस नाम डाल देते हैं इसका। जैसे एनालाइज होता है, जो फर्स्ट शेप दिखाई दे रही है आपको डिफॉर्म डिफ्लेक्शन दिखाता है। एनालाइज होने के बाद फर्स्ट रिजल्ट जो दिखाता है वो डिफ्लेक्शन दिखाता है, ठीक है। हमें चाहिए बेंडिंग मोमेंट, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, M three three select, show value select, okay. कितनी वैल्यू आ रही है बेंडिंग मोमेंट की, थ्री पॉइंट ज़ीरो, फोर पॉइंट सेवन। जरा चेक करें, three point zero, four point seven, बिल्कुल करेक्ट आ रही है। और यहाँ पर भी ये वैल्यू भी करेक्ट आ रही है, तो बेंडिंग मोमेंट तो करेक्ट आ रहा है। अगर आपको किसी इंडिविजुअल बीम के सारे रिजल्ट देखने हैं तो उस बीम पे आपको राइट क्लिक करना है तो सारे रिजल्ट आएंगे। ये है लोडिंग, आपने देखा ना यूडीएल लगा हुआ था, फिर उसके बाद पॉइंट लोड लगा हुआ था। ये फिक्स सपोर्ट थी, ये पिन सपोर्ट थी। ये है आपका शियर फोर्स डायग्राम, ये है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और ये है डिफ्लेक्शन डायग्राम। इसी तरह आप यहाँ से शियर फोर्स चेक कर सकते हैं। शियर फोर्स में मैंने आपको बताया था जब फर्स्ट क्लास हुई थी कि जितने भी सॉफ्टवेयर में अगर हम स्क्रीन पे, इस स्क्रीन पे, वर्किंग स्क्रीन पे, वर्क स्पेस पे अगर हम शियर फोर्स डायग्राम देखते हैं तो थोड़ा गलत दिखाता है, ठीक है। तो हमको करेक्ट देखना है तो राइट क्लिक करके हम करेक्ट देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। इसलिए ये स्क्रीन पे जो आ रहा है शियर फोर्स में थोड़ी दिक्कत आती है हर सॉफ्टवेयर में, ई टैब में नहीं, स्टैट में भी, सभी में। तो हम राइट क्लिक करके इसको चेक कर सकते हैं। इसी तरह से हम इसमें डिफ्लेक्शन भी चेक कर सकते हैं।
डिफ्लेक्शन के लिए आपको यहाँ पे जाना होगा, ठीक है। ये डिफ्लेक्शन है, ये आपका डिफ्लेक्शन है। अगर इसको आपको एनिमेट करके देखना है तो एनिमेट भी कर सकते हो यहाँ से। ये देखिए, थोड़ा पीसी हैवी होना चाहिए इसके लिए, वरना हैंग भी हो जाता है। एनिमेट करके भी दिखाता है। अगर हमें देखनी है रिएक्शन, यहाँ पे रिएक्शन भी तो होंगी, सपोर्ट है तो रिएक्शन डेवलप होंगी। ये रिएक्शन हमें पता करनी है कि यहाँ पे कितनी रिएक्शन जनरेट हुई हैं, कितने कितने मैग्नीट्यूड की। तो हमें क्या करना होगा, ये जो देखिए रिएक्शन के लिए है, इस पर क्लिक करना है, कौन से डायरेक्शन की चाहिए। ये डायरेक्शन कौन सी है, मेन तो इसमें एफ जेड होगी, मेन जो है एफ जेड में होगी, तो एफ जेड सेलेक्ट करते हैं, ओके। देखिए रिएक्शन है यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में हो रही है, ठीक है। तो इस तरह से हम बीम को एनालाइज करते हैं और रिजल्ट देखते हैं। इसकी आपको प्रैक्टिस करनी है जिससे हम आगे जल्दी से और टूल सीख सकें। तो जो एब्सेंट थे वो भी स्टूडेंट्स इसको प्रैक्टिस कर लें दो तीन बार। जिनके पास ई टैब लैपटॉप में है वो ई टैब घर पे ही प्रैक्टिस करें, और जिनके पास नहीं है वो लंच में आके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। Thank you.